प्राय हमारे सामने ये सवाल आते हैं कि अगर हम कोर्ट मैरिज कर रहे हैं तो कितना उसका खर्चा होता है, कितनी फीस होती है। देखिए, हाँ, ये सवाल वाजिब भी है, जायज़ भी है, क्योंकि जब हम जर्नल हम शादी करने के लिए किसी से कंसल्ट करते हैं, किसी एडवोकेट से कंसल्ट करते हैं, तो जो वकील साहब हैं वो अपनी कंसल्टेंसी फीस उसमें इंक्लूड करके आपको बताते हैं। परंतु सामान्यतः अगर शादी जो कोर्ट मैरिज की जो फीस है दिल्ली जैसे शहरों में या उत्तर प्रदेश में, तो वो 100 से 150 रुपये का रजिस्ट्रेशन फीस होती है जो कि एडीएम रजिस्ट्रार के पास जाती है। अब सवाल उठता है कि कुछ लोग 20,000 भी मांगते हैं, कुछ 25,000 भी मांगते हैं, कुछ सेम डे सर्टिफिकेट की भी बात करते हैं। तो बहुत सारे इस मामले में जो शादी करने वाले जो कपल हैं उनके सामने ये परेशानियां उत्पन्न होती है। परंतु अगर आपको कम पैसों में अगर आप अपनी शादी करनी है और LOVE MARRIAGE करनी है, तो उसके लिए सबसे जो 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 सटीक बात है वो यह है कि आप स्टेट की जो साइट है marriage certificate, marriage registration fees की, उस साइट पे ऑनलाइन जाकर चेक करिए। जैसे दिल्ली के अंदर स्पेशल मैरिज एक्ट की फीस 150 रुपये है, जो नॉर्मल रजिस्ट्रेशन फीस है 100 रुपये है। दूसरे स्टेट में भी जाएंगे तो वहाँ नॉमिनल फीस 100, 150, 200 रुपये, पर उसमें आपको सारी की सारी जो प्रक्रिया है वो खुद करनी पड़ेगी। वहाँ पर फॉर्म आपको ऑनलाइन फिल करना पड़ेगा, वो फॉर्म फिल करने के बाद में उसमें डॉक्यूमेंटेशन कराने पड़ेंगे, कुछ उसमें एफिडेविट्स देने पड़ेंगे, कुछ अपने डेट ऑफ बर्थ प्रूफ देने पड़ेंगे, मैरिज से रिलेटिंग आपके अंडरटेकिंग उसमें देनी पड़ेगी। तो ये सारी चीज़ें आपको खुद करनी पड़ेंगी without the consultancy, without the advice of advocate. परंतु अगर आप किसी एडवोकेट को हायर करते हैं तो वो इस प्रक्रिया को आपके लिए आसान बनाकर आपके लिए काम करेंगे। लेकिन अगर आपको पैसे की थोड़ी दिक्कत है और आप चाहते हो कि आपका जो एक्चुअल जो जेन्युइन फीस है, तो उसके लिए आपको कंसर्न जो मैरिज रजिस्ट्रार होते हैं वहाँ पर जाके डॉक्यूमेंट्स के साथ ऑनलाइन भी फॉर्म लेके तब आपको अपनी फीस जो है वो देनी पड़ेगी। और वो फीस ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से होती है। उस फीस देने के बाद में आप एक अपने मैरिज की एक फ़ाइल बनाएंगे, वो फाइल आप जमा करेंगे और उसमें जो है अगर आपके डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट है और उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है तो आपको किसी को भी एक्स्ट्रा पैसे देने की, एक्स्ट्रा चार्ज देने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये एक सामान्य प्रक्रिया है जिसके अंदर आप दोनों को पेश होना पड़ेगा, आप दोनों के साथ जो आपके विटनेसेस है उन्हें पेश होना पड़ेगा। और जैसे दिल्ली या दूसरे जो शहर हैं वहाँ पर थोड़ा रजिस्ट्रेशन में टाइम लग जाता है, परंतु सेम डे रजिस्ट्रेशन भी अवेलेबल होता है स्टेट्स के अंदर, जिसमें कि आप सेम डे शादी करा के अपना मैरिज सर्टिफिकेट इशू करा सकते हैं। उसकी जो फीस है वो डिपेंड करती है आपके स्टेट के ऊपर और आप किस किस स्टेट में रहते हैं। और इस बाबत देखिए, अगर आप कर रहे हैं तो हमारी सलाह आपको यही है कि आप पहले आप ऑनलाइन जो सरकारी वेबसाइट है उन पर आप चेक करिए, उसके अलावा अगर आपको किसी एडवोकेट की आपको ज़रूरत है तो आप कंसल्ट करिए, और क्योंकि ये डिपेंड करता है आपके स्टेट्स पे। और इस बाबत अगर आपका कोई भी सवाल है, कोई भी क्वेरी है, कोई भी प्रश्न है, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमारे इनबॉक्स में कांटेक्ट कर सकते हैं, आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, आप हमें कम्युनिकेट कर सकते हैं। और जो हमारी जो टीम है, वो लीगल टीम, वो आपको इस मामले में पूर्ण रूप से आपकी सहायता करेगी।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।